हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक mystery thriller South Korean movie Beast Clawing at the Straw को, जो 2020 में आई थी। ये एक बहुत ही बढ़िया मूवी है। अगर रेटिंग की बात करें तो इसे बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था, लेकिन ऑडियंस ने इसे उससे भी ज्यादा पसंद किया था। इस मूवी की कहानी टाइम में थोड़ा आगे पीछे चलती है। इस मूवी में हम चार अलग अलग कहानियां देखेंगे जो कहीं ना कहीं आपस में कनेक्टेड होती है। और इससे पहले थोड़ी देर बाद आप मेरी फ्रेंड जी की आवाज सुनेंगे, उसका भी मूवी एक्सप्लेनेशन का चैनल है। अगर आपको उसकी आवाज पसंद आती है तो आप उसके चैनल पर जरूर विजिट करें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दिया है। और अगर आपको उसका एक्सप्लेनेशन पसंद आए तो उसके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी को एक बैग के साथ देखते हैं। वो एक होटल के स्पा में आता है और वहां एक लॉकर में वो बैग रख देता है। अगली सुबह Joong-man नाम का एम्प्लॉय अपना काम कर रहा था। साथ ही टीवी पर न्यूज चल रही थी कि एक झील के पास पुलिस को किसी इंसान के बॉडी पार्ट्स मिले हैं और एक कचरे के ट्रक ने कल रात एक आदमी को टक्कर मार दी। साथ ही वन मिलियन डॉलर चोरी करने वाले चोर के पकड़े जाने की भी न्यूज चल रही थी। Joong-man को अपना काम करते हुए उस लॉकर में वही बैग मिलता है। जब वो उसे खोलता है उसमें बहुत सारे पैसे थे। पैसे देखकर Joong-man बहुत हैरान होता है। वो बाकी स्टाफ को नहीं बताता बैग में पैसे है और उसे गोदाम में लेकर जाता है, लेकिन बहुत सोचने के बाद उसे वही अच्छे से छुपा कर रख देता है। फिर वहां से अपने घर जाता है जहां उसकी वाइफ और माँ थी। Joong-man की माँ उसकी वाइफ को पसंद नहीं करती। उसका एक समय खुद का रेस्टोरेंट था जो अब बंद हो चुका है। उनकी एक बेटी भी है। Joong-man की वाइफ बताती है उसे कॉलेज लोन नहीं मिला, अब उसकी फीस जमा करते तक उसका एक साल खराब हो जाएगा। इन सब से हम Joong-man की माली हालत के बारे में आसानी से समझ सकते हैं। Joong-man की वाइफ पोर्ट पर क्लीनिंग का काम करती है। वहां हम एक कस्टम ऑफिसर Tae-young को देखते हैं। काम करते समय उसे किसी पार्क नाम के आदमी का मैसेज आता है। रात में टाई पार्क से मिलने जाता है। पार्क एक बहुत खतरनाक गैंगस्टर है। यहाँ हमें पता चलता है टार्क को पार्क के बहुत सारे पैसे चुकाने हैं। यहाँ हमें यह भी पता चलता है कर्जा टाई ने नहीं लिया था, बल्कि यून ही मतलब उसकी गर्लफ्रेंड ने लिया था और एक दिन अचानक वो पूरे पैसे लेकर गायब हो गई। अब टाई ने उसकी गारंटी ली थी, इसीलिए अब उसे पार्क को पैसे देने हैं। टाई पार्क से एक हफ्ते का और समय मांगता है क्योंकि उसके पास एक डील है। पार्क मान जाता है लेकिन उसे धमकी देता है अगर उसने एक हफ्ते में पैसे नहीं दिए तो उसे अपना कोई बॉडी पार्ट देना होगा। पास में ही पार्क का एक खास आदमी था जिसे इंसानी मांस बहुत पसंद है। टाई अपने घर आता है, उसका पूरा घर बिखरा पड़ा था। वो यून ही मतलब अपनी गर्लफ्रेंड को कॉल करता है लेकिन उसका फोन बंद था। फिर हम एक बार में काम करने वाली एक लड़की Mi-ran को देखते हैं। उसने एडवांस मांगा था जो उसे मिल गया था। वहां से वो एक कस्टमर के पास जाती है जिनते चाइना से कोरिया पैसे कमाने आया है।
मीरेन जिंते के साथ रहती है। दूसरे दिन सुबह मीरेन अपने घर जाती है, तभी वहाँ उसका पति आता है और उसे बेवजह ही मारने लगता है। बाद में जब वो अपना फोन देखती है उसे जिंते का मैसेज आया था, वो उसे कल मिलने बुला रहा था। अब यहाँ से आप जी की आवाज सुनेंगे, तो जी चलिए शुरू हो जाइए।
Thank you so much Mir. दोस्तों यहाँ से अब आप मेरी आवाज़ सुनेंगे। फिर हम टाई को देखते हैं, वो किसी डोंगपाल से बात कर रहा था कि वो ट्रेन से ना आए बल्कि बस से आए। दस बजे आखिरी जहाज जाता है, इसीलिए वो उस जगह से आठ बजे निकले और क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल ना करे। फिर टाई जाकर अपने एक दूर के भाई कार्प से मिलता है। टाई उसे बताता है उन्हें एक काम करना है जिससे वो दोनों एक मिलियन डॉलर कमा सकते हैं। कार्प नहीं मानता, लेकिन टाई उसे बताता है उसके हाई स्कूल का एक दोस्त है, कल वो उसे पोर्ट से देश के बाहर भेजने में मदद करने वाला है। उसके पास वन मिलियन डॉलर कैश है। इसका मतलब हमने जो वन मिलियन डॉलर चोरी होने की न्यूज देखी थी वो चोर टाई का दोस्त है। टाई कार्प की मदद से उस चोर के पास से पैसों से भरा बैग चुराना चाहता है। टाई ने पूरा प्लान बना लिया था, बस कार्प को पोर्ट से उस बैग को चुराना है। पैसे इतने सारे थे कि कार्प भी मान जाता है। फिर हम Joong-man को देखते हैं, सिर्फ तीन मिनट लेट होने की वजह से उसका मैनेजर उसे वार्निंग देता है, अगर वो फिर से लेट हुआ तो वो उसे निकाल देगा। कुछ लोग होते हैं ना जो शरीफ लोगों को बिना बात के ही परेशान करते हैं, ये मैनेजर भी उन्हीं में से है। फिर Joong-man एक आदमी से पूछता है क्या कोई बैग लेने आया था, लेकिन अब तक कोई बैग लेने नहीं आया। फिर हम मीरन और जिंते को साथ में देखते हैं। इंटीमेट होने के बाद जिंते मीरन के पीठ के निशान देखता है, लेकिन मीरन उसे अपने काम से काम रखने कहती है। तब जिंते उसे समझाता है ऐसे आदमियों को औरतों को मारने की आदत पड़ जाती है जो कि बहुत गलत है, लेकिन औरतों को भी मार खाने की आदत पड़ जाती है जो कि उतना ही गलत है, इसलिए उसे जल्द ही ये सब खत्म करना होगा, जिसमें जिंते उसका साथ देगा। मीरन के पति की पाँच लाख डॉलर की इंश्योरेंस पॉलिसी थी, मतलब अपने पति से छुटकारा पाने के बाद मीरन बहुत सारे पैसे भी कमा सकती है, इसीलिए मीरन मान जाती है। फिर हम Joong-man को हॉस्पिटल आते हुए देखते हैं। दरअसल उसकी माँ ने उसकी वाइफ को सीढ़ियों से धक्का दे दिया था, जिससे उसके पैर में मोच आ गई। उसकी बीवी कहती है अब उससे आगे बर्दाश्त नहीं होगा। जब वो घर जाता है उसकी माँ उसकी वाइफ पर ही इल्जाम लगाती है कि उसने ही उन्हें मारने की कोशिश की थी। आपको बता दूं, Joong-man की माँ की दिमागी हालत ठीक नहीं है, वो थक हार कर जाकर सो जाता है। दूसरी तरफ हम टाई को देखते हैं, वो बस स्टॉप पर अपने उस दोस्त का इंतजार कर रहा था जो अभी तक नहीं आया। कार्प को भी बहुत लेट हो गया था। टाई उसे कहता है वो जरूर आएगा, लेकिन कार्प कहता है जिनके पास इतने पैसे होते हैं वो किसी पर भरोसा नहीं करते हैं। तभी वहाँ एक पुलिस ऑफिसर आता है, वो टाई को उसके उसी दोस्त की फोटो दिखाकर पूछताछ करता है, लेकिन टाई कहता है उसने इस आदमी को नहीं देखा। लेकिन तभी वो ऑफिसर टाई को पहचान लेता है क्योंकि वो भी उसके ही कॉलेज से था जिससे टाई पढ़ा था, और उसी कॉलेज से डोंगपाल मतलब उसका दोस्त भी जिसका वो इंतजार कर रहा था। तभी बारिश होने लगती है। वो ऑफिसर बिना पूछे ही टाई की कार में आकर बैठ जाता है। फिर दोनों कहीं खाना खाने जाते हैं। टाई उसे कहता है डोंगपाल उसकी बैच में था, लेकिन उसे पता नहीं अभी वो कहाँ है? उस पर वन मिलियन डॉलर चोरी करने का इल्जाम है। वो ऑफिसर जिसका नाम म्युंगू है वो पूछता है डोंगपाल ने उसे कभी कांटेक्ट किया या नहीं, लेकिन टाई मना कर देता है और उसे अपना फोन चेक करने कहता है क्योंकि वो पहले ही अपनी कॉल हिस्ट्री डिलीट कर चुका था। लेकिन म्युंगू उसका फोन चेक नहीं करता। फिर वो टाई के साथ सेल्फी लेता है और उसे सेंड करता है। टाई हैरान था कि उसे उसका नंबर कैसे मिला, मतलब ये काफी पहले से उस पर नजर रखता आ रहा होगा। तभी उसे एक कॉल आता है और वो बिना बिल दिए ही वहाँ से चला जाता है। तब टाई को भी पार्क का कॉल आता है। Thank you so much दोस्तों मुझे सुनने के लिए। अब यहाँ से आगे आप मीर की आवाज़ सुनेंगे और अगर आपको मेरी आवाज़ पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर विजिट करें।
ओके थैंक यू जी। तो दोस्तों आपको जी की आवाज़ पसंद आई हो तो इस वीडियो के खत्म होने के बाद उसके चैनल पर जरूर विजिट करें। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। दूसरी तरफ हम जिनते और मीरेन को देखते हैं। मीरेन उसे अपने पति की फोटो देती है। जिनते कहता है वो उसे देख लेगा। दूसरी तरफ Joong-man उठता है, वो लेट हो गया था। वो मैनेजर को बताने के लिए कॉल करता है वो लेट हो जाएगा, लेकिन वो उसे निकाल देता है। Joong-man बोलता भी है उसकी वाइफ हॉस्पिटल में है, लेकिन वो कुछ नहीं सुनता। अब उसके बर्दाश्त के बाहर हो गया था, इसीलिए वो डिसाइड करता है वो पैसों का बैग ले लेगा। वो तुरंत होटल के लिए निकलता है। दूसरी तरफ जिनते मीरेन के पति का एक बार के सामने इंतजार कर रहा था, क्योंकि मीरेन ने उसे बताया था उसका पति इसी बार में अकेले ड्रिंक करता है। उसके निकलते ही जिनते उसे अपनी कार से उड़ा देता है। फिर वो मीरेन को कॉल करके बताता है उसने उसके पति को मार दिया और एक जगह ले जाकर दफना दिया है। मीरेन उससे कहती है लेकिन उसकी मौत एक एक्सीडेंट लगनी चाहिए थी, मगर जिनते के फोन की बैटरी डेड हो जाती है। मीरेन चेक करती है तो किसी के गायब होने के पांच साल बाद उसे डेड माना जाता है, मतलब अब उसे इंश्योरेंस के पैसे नहीं मिलने वाले। तभी डोरबेल बजती है। तब मीरेन देखती है उसका पति घर वापस आया है। उसे देखकर मीरेन बहुत डर जाती है। इसका मतलब जिनते ने किसी और को मार दिया। दूसरी तरफ टाई पार्क से मिलने जाता है। वहाँ कार्प भी था। दरअसल पार्क को पता चल गया था टाई कोई बहुत बड़ा गेम खेल रहा है, लेकिन टाई उसे समझाता है ऐसा कुछ नहीं है और वैसे भी उनकी डील एक हफ्ते की हुई थी जिसमें अभी समय बचा है। ये सुनकर पार्क कार पर भड़क जाता है क्योंकि उसने झूठी इन्फॉर्मेशन दी। वो अपने आदमी से उसका हाथ काटने बोलता है, लेकिन ये देखकर टाई बोल देता है कार्प ने बिल्कुल सच बताया है। ये सुनकर पार्क उसे छोड़ देता है और उससे पूछता है वो पैसा कहाँ है। अब टाई बुरी तरह फंस गया था क्योंकि अब उस एक मिलियन डॉलर में से पार्क को भी हिस्सा चाहिए था, लेकिन उन्हें पता ही नहीं है वो पैसा अब कहाँ है। तब टाई उसे उस ऑफिसर की फोटो दिखाता है क्योंकि वो भी डोंगपाल को ढूंढ रहा है। टाई कार्प को उस ऑफिसर का पीछा करने बोलता है क्योंकि वो बहुत चालाक है। पहले तो कार्प इन सब में पड़ने से मना करता है, लेकिन बाद में मान जाता है। वही जिनते मीरेन से मिलने आता है, लेकिन वो उसे बताती है उसका पति अंदर है और उसने किसी और को मार दिया। जिनते बहुत फ्रस्ट्रेट होता है। मीरेन उसे ये कार छुपाकर चाइना वापस जाने कहती है। वो उसे साथ चलने कहता है, लेकिन उनके पास पैसे नहीं है। वो कहती है वो यहाँ सब देख लेगी, बस वो यहाँ से चला जाए। उसके जाने के बाद वो खुद भी बहुत फ्रस्ट्रेट होती है क्योंकि उसे छुटकारा नहीं मिला।
दूसरी तरफ Joong-man होटल पहुंचता है। वहाँ कोई नया लड़का था, वो उससे गोदाम की चाबी लेता है क्योंकि उसे अपना कुछ सामान लेना था। Joong-man बैग लेकर जा ही रहा था, लेकिन वहाँ दो पुलिस वाले आए थे। वो उसे एक फोटो दिखाकर पूछते हैं क्या उसने इसे देखा है। कैमरा फोटो पर जाने पर हमें पता चलता है वो लोग ऑफिसर म्यूंगू को ढूंढ रहे थे, लेकिन उसने उसे यहाँ देखा नहीं था। Joong-man वहाँ से जाने लगता है, लेकिन बाहर उसे वही मैनेजर मिलता है। Joong-man उससे कहता है वो यहाँ अपना कुछ सामान लेने आया था, जैसे कुछ किताबें। तभी वो पुलिस वाले भी बाहर आते हैं। Joong-man जाने लगता है, लेकिन वो मैनेजर उसे रोक लेता है और उसे अपनी बुक्स दिखाने कहता है। Joong-man कहता है बस कुछ नॉवेल्स है। इसी बीच वो पुलिस वाले लिफ्ट से चले जाते हैं। वो मैनेजर जबरदस्ती बैग पकड़ लेता है। तब पहली बार Joong-man उस पर चिल्लाता है कि अब वो उसकी बात नहीं सुनेगा क्योंकि अब वो उसके लिए काम नहीं करता। वो उसे धमकी देता है वो सबको बता देगा कैसे वो अपना काम दूसरों पर छोड़कर गोल्फ खेलने जाता है। Joong-man का ये रूप देखकर वो मैनेजर एकदम शॉक में था। फिर वो बैग अपने घर लेकर आता है, फिर पूरे पैसे बाहर निकालकर उन्हें गिनता है, फिर उस बैग को एक पुराने बक्से में रख देता है। उसे लगता है जिंदगी ने उसे दूसरा चांस दिया है। अगले सीन में हम देखते हैं एक कस्टमर नशे में Mi-ran के साथ बदतमीजी कर रहा था। तभी हालात को संभालने के लिए उनकी बॉस वहां आती है, लेकिन वो आदमी उसे भी थप्पड़ मार देता है, जिसके बदले में वो उसके सिर पर बोतल फोड़ देती है और Mi-ran को अपने साथ चलने बोलती है। फिलहाल हमें उसका नाम बताया नहीं जाता। वो Mi-ran की चोटें देखकर समझ जाती है उसे उसका पति मारता है और उसका कोई है भी नहीं। वो उसे कुछ पैसे देती है, साथ ही उससे कहती है अगर उसे कभी भी मदद की जरूरत पड़े तो उसे बस एक कॉल कर ले। फिर Mi-ran जिंते के घर जाती है, लेकिन उसकी हालत बहुत खराब थी। दरअसल उसका दिमागी संतुलन हिल गया था। उसे उस आदमी की आवाजें सुनाई देती है जिसे उसने मारा था। वो अपने गिल्ट में पुलिस के पास जाने वाला था, लेकिन वो Mi-ran का नाम कभी नहीं लेगा। लेकिन Mi-ran कहती है वो उस आदमी के लिए फ्यूनरल रख लेते हैं। फिर दोनों उस जगह जाते हैं जहां जिंते ने उस आदमी को दफनाया था। फ्यूनरल के बाद जिंते कुछ देर तो ठीक रहता है, लेकिन बाद में उसे फिर आवाजें सुनाई देने लगती है। वो वहां से पैदल ही पुलिस स्टेशन जाने लगता है। Mi-ran को कुछ समझ नहीं आता वो क्या करे, इसीलिए वो उसकी कार से उसे ही उड़ा देती है। अब उसे समझ नहीं आ रहा था आगे क्या करे, इसीलिए वो अपने बॉस को यहाँ बुलाती है। थोड़ी देर बाद ही वो पहुंच जाती है। Mi-ran उसे सब सच बता देती है। उसने जिंते की बॉडी को दफना भी दिया था, लेकिन उसे पता नहीं था आगे क्या करना है। दूसरे दिन सुबह सबसे पहले वो जिंते की कार को स्क्रैप यार्ड में देकर ठिकाने लगा देती है। फिर उसे अपने घर लेकर आती है। फिर उसे इन सब से छुटकारा पाने का राज बताती है। उसके जांग पर एक शार्क का टैटू बना हुआ था। वो Mi-ran की जांग पर भी वैसा ही टैटू बनवा देती है। फिर उसे बताती है क्या करना है। फिर हम देखते हैं उसका पति मरा हुआ बाथ टब में पड़ा है। उसकी मौत ज्यादा शराब और डिप्रेशन से हुई दिखनी चाहिए। वो खुद ही एम्बुलेंस को घर बुलवाएगी। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी, जिसमें वो एक्टिंग करती है कि वो अपने पति से बहुत प्यार करती है। वो आखिर तक कुछ नहीं बोलेगी। इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद उसे जला दिया जाता है, जिससे उसे इंश्योरेंस क्लेम करने में भी कोई परेशानी नहीं होती। जब वो पैसे बैग में रखती है तब हमें पता चलता है ये वही बैग है जो Joong-man के पास है। मतलब ये कहानी पास्ट में चल रही है। मिनरेन सारे पैसों के साथ अपनी बॉस के घर आती है। उसने बोट से मीरेन का इस देश को छोड़ने का इंतजाम कर लिया था। वो उसे उस आदमी का मिसिंग पोस्टर दिखाती है जिसे जिनते ने मारा था और उसे नई जिंदगी शुरू करने की सलाह देती है। रात में जब मिनरेन की नींद खुलती है तब हम देखते हैं उसकी बॉस ने उसे बांध कर रखा है। वो उससे कहती है अगर तुम्हारे पास इतने पैसे हो तो किसी पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए। इतना बोलकर वो उसे कटर मशीन से काटना शुरू करती है और ये सीन यही कट होता है। दूसरी तरफ हम टाई को देखते हैं। वो कार्प से बात कर रहा था। कार्प ऑफिसर मिंगू के पीछे था लेकिन उसे कुछ खास पता नहीं चला। तभी कार्प को पुलिस क्लब के बाहर कोई पहचान का पुलिस वाला दिखाई देता है। वही टाई जब घर के अंदर आता है उसका घर एकदम साफ था। जब वो किचन में जाकर देखता है वहाँ एक लड़की थी। तब हमें पता चलता है ये मीरेन की बॉस है और ये ही टाई की गर्लफ्रेंड यून ही है जिसकी वजह से टाई फंसा हुआ है क्योंकि ये पार्क से कर्ज लेकर अचानक गायब हो गई थी। वो टेबल पर इस तरह बिहेव कर रही थी जैसे कुछ हुआ ही नहीं, लेकिन टाई उस पर चिढ़ जाता है। ये देखकर यून ही वहां से जाने लगती है लेकिन टाई उसे रोक लेता है। यामाकाटा करने के बाद यून ही उसे बताती है जापान में उसकी आंटी ने उसके लिए कुछ पैसे छोड़े हैं जिनके मिलने के बाद वो पार्क का कर्ज चुका सकते हैं। टाई उसे पैसे मंगवाने कहता है लेकिन वो बोलती है उन पैसों को वो खुद ही निकाल सकती है जिसके लिए उसे जापान जाना होगा, जिसके लिए उसने किसी दोस्त की आइडेंटिटी उधार ली है। जब टाई वो पासपोर्ट देखता है वो नाम मिनरेन का था, मतलब उसने मिनरेन की आइडेंटिटी ले ली। टाई समझ जाता है वो कस्टम ऑफिसर है और इस नकली आइडेंटिटी के साथ वो ही उसे इस देश से बाहर भेज सकता है। टाई उससे पूछता है आखिर क्या चल रहा है, लेकिन यून ही उसे कुछ नहीं बताती। तभी डोरबेल बजती है। जब टाई जाकर पूछता है तो पता चलता है बाहर म्युंगू आया है। क्योंकि वो एक पुलिस वाला है टाई यून ही को कोई भी आवाज करने से मना करता है। युंगू उससे कहता है उस दिन रेस्टोरेंट में उसने पैसे नहीं दिए थे इसीलिए आज वो बियर लेकर आया है। टाई उसे वापस भेजने की कोशिश करता है लेकिन म्युंगू लड़की की सैंडल देख लेता है और बाथरूम का बहाना बनाकर जबरदस्ती ही अंदर आ जाता है। तब उसे टेबल पर यून ही दिखाई देती है। कुछ देर बाद तीनों पार्टी कर रहे थे। तब टाई को कार्प का फोन आता है लेकिन टाई फिलहाल फोन नहीं उठाता। फिर टाई म्युंगू से उस चोर के बारे में पूछता है। तब म्युंगू बताता है अभी तक तो वो नहीं मिला लेकिन उन्हें एक लड़की की डेड बॉडी मिली है जिसकी जांघ पर एक शार्क का टैटू बना हुआ है। टाई एकदम हैरान था। म्युंगू उसे उस लाश का टैटू दिखाता है। तब टाई समझ जाता है उस लड़की को यूनही ने ही मारा है और उसकी आइडेंटिटी ले ली जिससे सबको लगे वो मर चुकी है और वो खुद मीरेन के नाम से इस देश से बाहर चली जाएगी। युंगू के बाथरूम जाने पर टाई उससे पूछता है उसने किसे मारा है, लेकिन यूनही बताती है वो टैटू कॉमन है, उसे कोई भी बनवा सकता है। लेकिन यूनही को देखकर वो खुद ही डर जाता है। उसे समझ में आता है वो कितनी खतरनाक है। उनकी बियर खत्म हो गई थी। म्युंगू बियर लेने जा रहा था लेकिन टाई उसे रुकने बोलकर खुद ही बियर लेने बाहर जाता है। वो कार्प को कॉल करता है। कार्प उसे भी उस टैटू वाली लाश के बारे में बताता है क्योंकि उसे भी लगता है यूनही मर चुकी है, लेकिन ये जानकर टाई ज्यादा हैरान नहीं होता।
कार परेशान हो रहा था क्योंकि कल टाई का पैसे देने का आखिरी दिन है, लेकिन टाई ने एक और प्लान बनाया था। वो उससे कहता है वो पार्क को कॉल करके कॉन्फ्रेंस पर ले, फिर वो उसे कॉल करेगा। कार्प को कुछ समझ नहीं आता। तब टाई उसे बताता है यूनही उसके घर पर है। जब पार्क को पता चलेगा यूनही वहाँ है, तब पार्क यूनही से पैसे मांगेगा और यूनही देश छोड़ने की तैयारी कर रही है, जरूर उसके पास बहुत सारे पैसे होंगे, तभी वो ये कदम उठा रही है। लेकिन सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है, ऑफिसर म्यूंगू भी उसके घर पर है जिसे वो जल्दी ही भेज देगा। कार्प के फोन रखने के बाद जैसे ही वो पीछे देखता है, उसके पीछे पार्क का आदमी बैठा था। दूसरी तरफ जब टाई घर पर पहुंचता है तो उसे दिखाई देता है यूनही म्यूंगू को खींचने की कोशिश कर रही है। जब वो सामने जाकर देखता है तो म्यूंगू मर चुका था। यूनही ने उसे भी मार दिया। वो बोलती है म्यूंगू ने उसका टैटू देख लिया था। ये देखकर टाई इतना डर जाता है कि उसे उल्टी आ जाती है। थोड़ी देर बाद टाई म्यूंगू के खून के निशान साफ कर रहा था और यूहिन मीरेन की खबर देख रही थी, लेकिन उसके बाहर निकलते ही टाई उसे मारकर बेहोश कर देता है। फिर जाकर उसका पर्स चेक करता है, उसे यूनही की कार की चाबी मिलती है। जब टाई जाकर उसकी कार की डिक्की चेक करता है, उसमें उसे पैसों से भरा बैग मिलता है। पैसे देखकर टाई बहुत खुश होता है। वो पैसे लेकर वहां से भाग जाता है। वहीं ऊपर जब यूनही जागती है, उसके सामने पार्क बैठा था। उसे पता चलता है यूनही ने पुलिस वाले को भी मार दिया है। यूनही उससे कहती है उसका कर्ज चुकाने के लिए उसके पास बहुत पैसे हैं, लेकिन जब वो अपना बैग देखती है उसमें कार की चाबी नहीं थी। वो समझ जाती है पैसे टाई ले गया। दूसरी तरफ टाई को यूहिन का कॉल आता है। वो उससे पूछती है वो कहाँ है, लेकिन टाई हंसते हुए उसे बोलता है उसके सारे पैसे अब उसके पास है, लेकिन उसे पता नहीं था पार्क भी उसकी बातें सुन रहा है। वो हंसते हुए फोन रख देता है। यूनही पार्क से टाई को ढूंढने कहती है क्योंकि अभी वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा। पार्क उसे धमकी देता है अगर टाई नहीं मिला तो वो मारी जाएगी। दूसरी तरफ टाई कारो होटल में आता है। अब मूवी वही आ जाती है जहां से शुरू हुई थी, मतलब इस बैग को यहाँ टाई ही लाया था। यहाँ उसे Joong-man मिलता है। टाई बैग को लॉकर में रखकर सिगरेट पीने जाता है, लेकिन उसकी सिगरेट खत्म हो गई थी। वो Joong-man से सिगरेट लाने कहता है, लेकिन ये होटल के रूल्स के खिलाफ था, इसीलिए Joong-man मना कर देता है। इसीलिए टाई खुद सिगरेट लेने जाता है। जैसे ही वो सिगरेट लेकर बाहर आता है, उसे दिखाई देता है एक वैन में से कुछ लोग उसे देख रहे हैं। उसे देखते ही वो उनसे बचकर निकलने लगता है, लेकिन एक गली के बाद उसे सामने पार्क का आदमी दिखाई देता है। वो उससे बचकर भागता है, लेकिन दूसरी तरफ से भी आदमी आते हैं। वो भागते हुए बोलता है वो पैसे दे देगा, लेकिन गली से बाहर निकलते ही उसे एक ट्रक उड़ा देता है। वो एक कचरे का ट्रक था। तभी वह कार भी आता है। अब टाई के अलावा किसी को भी पता नहीं था पैसे कहाँ रखे हैं। और मूवी की शुरुआत में हमने जो न्यूज सुनी थी कि एक आदमी को एक कचरे के ट्रक ने टक्कर मार दी, वो न्यूज टाई की ही थी। मतलब ये कहानी भी फ्लैशबैक में चल रही थी। अब यहाँ से मूवी प्रेजेंट टाइम में आ जाती है। Joong-man की वाइफ काम पर जा रही थी। वो उसे नौकरी से इस्तीफा देने कहता है क्योंकि वो अपना नया बिजनेस खोलने वाला है, लेकिन उसकी वाइफ इस बात को मजाक समझती है।
Joong-man भी उसे नहीं बताता उसने घर में पैसे छुपा रखे हैं। उसकी वाइफ के जाते ही उसे उस मैनेजर का कॉल आता है। वो उसे कोई बचा हुआ हिसाब निपटाने बुला रहा था। जब Joong-man वहाँ आता है उसके मैनेजर के साथ पार्क और यूनही बैठे हुए थे। पार्क खुद को पुलिस ऑफिसर बताता है। दरअसल उसने म्युंगू की आईडी पर अपनी फोटो लगा दी थी और यूनही फोटो दिखाकर कहती है उसका बैग मिसिंग है। दरअसल उसके मैनेजर ने उन्हें बता दिया था Joong-man उस बैग को लेकर गया है। वो उसे टाई की फोटो भी दिखाती है क्योंकि उसने ही उसका बैग चुराया था। लेकिन Joong-man कुछ भी पता होने से मना करता है। वो कहता है उस दिन जो वो बैग ले गया था वो इस बैग के जैसा ही दिखाई देता है, लेकिन वो बैग उसकी वाइफ ने उसे गिफ्ट किया था। वो उसके मैनेजर पर ही इल्जाम लगाता है कि वो उसे फंसाना चाहता है। यहाँ दोनों की बहस होने लगती है जिसे सुनकर दोनों वहां से जाने लगते हैं। वो मैनेजर Joong-man को चेक करने कहता है, लेकिन दोनों उसकी बात सुने बिना वहां से चले जाते हैं और उसका मैनेजर कुछ नहीं कर पाता। लेकिन हम आगे देखते हैं उन लोगों ने Joong-man पर नजर रखी थी। वो तुरंत घर आता है और बैग में से पैसे निकालने लगता है, लेकिन तभी उसके सामने पार्क और यूनही आते हैं। यूनही पैसे गिनती है जिसमें से कुछ पैसे कम थे। Joong-man बताता है उसने कुछ पैसों से अपनी बेटी की कॉलेज फीस भर दी। तभी वह Joong-man की माँ आ जाती है। Joong-man उन्हें बताता है वो पुलिस वाले हैं, लेकिन तभी उसकी माँ बोलती है ये लोग पुलिस वाले नहीं है क्योंकि पार्क के हाथों में बहुत सारे टैटू बने हुए हैं, वो पुलिस वाला नहीं हो सकता। Joong-man भी ये समझ जाता है। यूनही जाने लगती है, लेकिन उसकी माँ उसके बाल पकड़कर खींचने लगती है। यूनही उन्हें गिरा देती है। ये सब तमाशा देखकर पार्क प्रेस मारकर Joong-man को बेहोश कर देता है, फिर उसकी माँ को भी। लेकिन तभी उसे कुछ महसूस होता है क्योंकि उसे यूनही ने पीछे से चाकू मार दिया था। उसके पलटते ही वो उसे और चाकू मारती है और आखिरी चाकू उसके गले में घुसाकर पार्क को जान से मार देती है। बाहर निकलने पर उसे पार्क का आदमी बाहर बैठे दिखाई देता है। यूनही चुपके से वहां से निकल जाती है। जब वो पलटकर देखता है तो घर में आग लगी हुई थी, मतलब यूनही ने जाते जाते घर में आग भी लगा दी। जब वो अंदर जाकर देखता है उसे सामने पार्क की लाश दिखाई देती है, जिसे देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है। कुछ ही समय बाद Joong-man को भी होश आता है, उसे भी घर में आग दिखाई देती है। वो तुरंत अपनी माँ को लेकर बाहर आ जाता है और उस बेचारे का पूरा घर ही जल जाता है। वो वहीं बैठे रोने लगता है। उसकी माँ उसे तसल्ली देती है। दूसरी तरफ यूनही पोर्ट पर पहुंचती है। उसकी बोट को अभी आधा घंटा था, इसीलिए वो बैग वही के लॉकर में रखकर वॉशरूम आती है। लेकिन कुछ देर में उसके पीछे पार्क का आदमी खड़ा था। वो उससे कहती है वो उसे सारे पैसे दे देगी, लेकिन वो बहुत जंगली था। वो उसे टॉयलेट में ले जाकर बहुत बेरहमी से मार देता है, लेकिन बाहर निकलते समय वो सीसीटीवी कैमरा में आ जाता है। अगले दिन यूनही भी न्यूज बन गई थी। साथ ही म्युंगू की लाश भी पुलिस को टाई के अपार्टमेंट से मिल चुकी है। लेकिन अगले दिन सफाई करते समय उसी बाथरूम में एक क्लीनिंग लेडी को यूनही के लॉकर की चाबी मिलती है और ये क्लीनिंग लेडी और कोई नहीं बल्कि Joong-man की वाइफ है।
आपको याद हो तो Joong-man की वाइफ पोर्ट पर ही हाउस कीपिंग का काम करती है। वो जाकर उस लॉकर को खोलती है जिसमें वही बैग रखा हुआ था। जब वो बैग निकालकर चेक करती है, उसमें इतने सारे पैसे देखकर उसे भी शौक लगता है। वो भी सोच में पड़ जाती है कि अब आगे क्या करे, लेकिन फिर वही करती है जो उसे करना चाहिए था। वो बैग लेकर पोर्ट से बाहर आ जाती है और इस तरह पैसा जिसके पास जाना चाहिए था उसी के पास चला जाता है। और इसी के साथ ये मूवी भी यही एंड होती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और आपको जी की आवाज पसंद आई हो तो उसके चैनल पर विजिट जरूर करें और उसके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि उसका चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.